Hello everyone, welcome to BrainShocks। तो इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं सिग्नल सिस्टम के practice questions for GATE, ESE and other PSU exams. अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हो तो इसकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप बिल्कुल फर्स्ट वीडियो से आके देख सकते हो। इसके अलावा प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तो आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट मिल जाएँगी, जैसे continuous time system, continuous time signals, Fourier series, Fourier transform, जैसे अभी हम कर रहे हैं Laplace transform क्वेश्चंस, ठीक है। इसके अलावा आपको बाकी जैसे GATE के एप्टीट्यूड के प्रीवियस ईयर ऑल ब्रांचेस की, ठीक है, ऑल ईयर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ये जाके आप चेकआउट कर सकते हो। अभी हमारा चल रहा है Laplace transform, ठीक है। अभी तक ऑलमोस्ट चार वीडियो बन चुकी हैं, ये फिफ्थ होगी I think, दो तीन वीडियो, वीडियो और आएँगी, सत्तर अस्सी क्वेश्चन करेंगे इसके, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, इन्होंने बोला है कि let x t is equal to A e raised to power minus t u t be a continuous time signal. It is given that yt is equal to xt plus b x of minus t. If yt, yt का Laplace ये है ys s upon s square minus 1, जिसका ROC है माइनस वन से plus one, then value of b, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमें पता है कि y of t लिख लेते हैं, क्या होगा y of t, x of t होगा e a e raised to power minus t u of t, ठीक है। और b x of minus t, b x of minus t, तो e raised to power t, t की जगह माइनस टी कर दिया, ठीक है। अब हमें लेना है लैप्लस, अब इसका तो होगा a upon s plus one, ठीक है। इसका आएगा e की power t u of minus t, इसका आएगा minus one divide by s minus one, ठीक है। इसकी आर ओ सी क्या आ जाएगी, माइनस वन से सिग्मा जो कि वन, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये राइट हैंड साइड सिग्नल है, ठीक है। इसकी आर ओ सी होनी चाहिए ग्रेटर देन माइनस वन, इसकी आर ओ सी होनी चाहिए less than minus, less than one, तो कॉमन जो आर ओ सी आ जाएगी दोनों के एडिशन की वो आ जाएगी माइनस वन से प्लस वन, ठीक है। इसका मतलब नहीं है, दिया हुआ है बस, ठीक है। अब इसको अगर हम सोल्व करेंगे, A S minus A minus B A S minus B A divided by S square minus one, ठीक है। यहाँ पे एस का कोफिशिएंट क्या आ जाएगा, A minus A B S minus A minus A B A constant divided by S square minus one, ठीक है। बट वाई हमारे को क्या दिया हुआ है, Y S, S upon S square minus one, यानी कि एस का कोफिशिएंट वन होना चाहिए। It means A minus A B equal to one, ठीक है।
A minus A B equal to one. हाँ, और second minus A minus A B constant term तो जीरो होनी चाहिए, और यहाँ से ए कॉमन निकालेंगे one plus B equal to zero, तो ए तो इक्वल टू जीरो नहीं हो सकता, ए इक्वल टू जीरो होते तो सिग्नल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अगर ये जीरो हो गया, वाई टी भी जीरो होना चाहिए, तो ये कहाँ से आ जाएगा, है ना। तो इसका मतलब वन प्लस बी ही जीरो के इक्वल आएगा और बी इक्वल टू आ जाएगा माइनस ऑफ वन, ठीक है। और अगर ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से यहाँ पुट कर दो, A minus A B equal to one और बी की वैल्यू माइनस वन है, A plus A is equal to one, तो ए की वैल्यू आ जाएगी हाफ, ठीक है। ए की वैल्यू हाफ है, बी की value minus of one. Next question है Laplace transform of signal x of t shown in the figure is. तो सबसे पहले हमें सिग्नल ही बना लेते हैं, क्या है देखो यहाँ पे स्लोप जो है कितनी है, चेंज इन वाई वन है, change in x t naught है, तो इसकी स्लोप है वन बाई टी नॉट, ठीक है। तो ये जीरो है, जीरो से पहले स्लोप जीरो है, जीरो के बाद स्लोप है वन बाई टी नॉट, तो इसका सिग्नल आ जाएगा एक्स ऑफ टी लिख लेते हैं one by t naught R T, ठीक है। और time is equal to T is equal to T naught पे स्लोप चेंज हो रही है वन बाई टी नॉट से जीरो, तो यहाँ पे आएगा minus R of T minus T naught, ठीक है। तो वन बाई टी नॉट तो कॉमन ही आ जाएगा, बाहर लिख लेते हैं R of T minus R of T minus T naught, ठीक है। यह है एक्स ऑफ टी। अगर इसका लैपलेस लेना हो one by T naught R T का वन बाई एस स्क्वायर, ठीक है। अगर डिले के साथ e raised power minus S T naught divided by S square, ठीक है। एस स्क्वायर कॉमन निकाल लो, one divide by T naught S square one minus e raised to power minus S T naught, option C, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Laplace transform of cos three t u of minus t convolution of e raised to power minus t u of t, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि cos of three t u of minus t का आएगा minus s upon s square plus nine. अच्छा, convolution in time domain it means multiplication in Laplace domain, ठीक है। तो minus s upon s square plus nine, और इसकी आरओसी क्या आएगी, इसकी आरओसी आएगी इस, इसके लिए सिग्मा लेस देन जीरो, है ना, लेफ्ट हैंड साइड सिग्नल है ना। और e raised to power minus t u t का आएगा one divided by s plus one, और इसके लिए आरओसी क्या आएगी, Sigma greater than minus one. तो दोनों का कॉमन मिला के क्या आ जाएगा, sigma less than zero greater than minus one, ठीक है, रियल पार्ट ऑफ एस। तो ऑप्शन देखो ए और डी तो खत्म ही हो गए और बी आ जाएगा फिर, ठीक है, माइनस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for a Laplace transform pair x of t का लैप्लेस है x of s, which of the following statement is not true? If xt is even then x of s is equal to x of minus s, ये तो सही है, ठीक है। If x, x of t is odd function then x of s is equal to minus of x of minus s, ये भी सही है, ठीक है। और c बोला है for a even x of t ROC must be chosen corresponding to two sided signal, ठीक है। अब देखो ये भी ठीक है, इवन सिग्नल बोला इन्होंने, जैसे e raised to power minus a of t, ठीक है, तो इसकी आरओसी बहुत साइडेड आती है, जिसमें बड़ा था minus a to a, but इसमें एक चीज है कि जरूरी नहीं कि आर जो इवन सिग्नल है हो सकता है कि वो टाइम लिमिटेड भी हो, तो हो सकता है उसकी आरओसी एंटायर एस प्लेन भी हो सकती है, है ना, तो उस वजह से इसमें थोड़ा सा डाउट है, बट इस केस के लिए ठीक है ये, जैसे ये कि आरओसी इसकी माइनस एट टू ए हो जाएगी, ठीक है, इसका मतलब तीनों ही सही है, ठीक है, बट इसमें थोड़ा सा सी में डाउट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Laplace transform of e raise to power t d by d t e raise to power minus two t u minus t, ठीक है। सबसे पहले देखो एक एक कर, कर करते हैं, तो e raise to power minus two t u of t का लैप्लेस क्या आना चाहिए, minus one divided by s plus two, ठीक है, एस प्लस टू, और आर ओ सी क्या आएगी, sigma less than minus two, ठीक है, और मतलब लेफ्ट हैंड साइड आरओसी आएगी, ठीक है, तो इस वजह से बी और डी तो गलत हो गए। अब मैं अगर डिफ्रेंशिएशन करूंगा इधर तो यहाँ पे एस मल्टीप्लाई हो जाएगा सिंपली, ठीक है। अब मैं अगर इसमें e raise to power t multiply करता हूँ किसी भी सिग्नल के साथ, तो लैप्लेस डोमेन में क्या आएगा, एस की जगह एस माइनस वन, और यहाँ पे आर ओ सी क्या आ जाएगी, minus one, minus two plus one हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा आंसर ऑप्शन ए बन जाएगा, ठीक है। ये आ जाएगा one minus S divided by S plus one, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Laplace transform of e raise to power t sine two t plus four u of t plus two. ये हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, sine two t u of t से, है ना। तो इसका क्या आएगा, two divided by s square plus four, है ना। आर ओ सी क्या आएगी, ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। अभी तक अगर मैं टी की जगह टी प्लस टू कर रहा हूं तो मेरे पास ये आ रहा है, टी की जगह टी प्लस टू किया मैंने, मतलब एडवांस कर दिया सिग्नल। तो, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, e raise to power two s, ठीक है। तो आर ओ सी तो यही रहेगी, और साथ में अब मैं अगर मल्टीप्लाई करता हूँ e raise to power t, तो एस की जगह क्या आ जाएगा, एस माइनस वन, और R O C greater than one, ठीक है। तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, देखो लेस देन वाले तो खत्म कर दो, उसके बाद एस प्लस टू है यहाँ पे, ये खत्म, option A, S minus one, S minus one, ठीक है। Option A is the right answer. Next question है कि time signal corresponding to S D square double differentiation of one by S square plus nine plus S plus three. देखो simple S plus one upon S plus three का तो ये आ ही गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें सिर्फ इसका करना है। सबसे पहले देखो one by S square plus nine ये किसका होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऊपर थ्री नीचे थ्री ऐसे कर लेते हैं। तो ये किसका है, one by three sine of three t u of t, है ना। इसका Laplace transform ये है। अब दो डबल डिफरेंशिएशन है यहाँ पे, ठीक है। तो क्या होता है, अगर मैं टी की पावर एन मल्टीप्लाई करता हूँ एक्स टी पे, अगर एक्स टी का Laplace transform x of s है, तो अगर मैं टी की पावर एन मल्टीप्लाई करता हूँ यहाँ पे, तो ये आ जाएगा माइनस वन की power n, n time differentiation of x of s, ठीक है। अब यहाँ पे दो बार डिफरेंशिएशन है, ठीक है, माइनस वन, जैसे सपोज करो कि टी की पावर स्क्वायर मल्टीप्लाई किया होगा मैंने, वन सेकेंड, तो टी की पावर, अब यहाँ पे डबल डिफरेंशिएशन है, मैंने टी की टी स्क्वायर मल्टीप्लाई किया होगा और माइनस वन की पावर टू तो प्लस वन ही आ गया। तो अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से लिखूं कि माइनस वन की power two divide by three double differentiation, अच्छा ये तो अभी हम कैंसिल कर देते हैं ना, इसकी क्या जरूरत है, ये तो हमने सिर्फ दिखाने के लिए किया था। इसका मतलब क्या करूं मैं, माइनस वन की power two double differentiation of one divided by S square plus nine, है ना। तो इसका मतलब मैंने टी स्क्वायर मल्टीप्लाई किया इधर, ठीक है। अब क्या हो रहा है, एस मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे, एस मल्टीप्लाई हुआ मतलब यहाँ पे क्या हुआ, डिफरेंशिएशन एक्स टाइम डोमेन में। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया, one by three differentiation of T square. अच्छा इसमें एक और छोटी सी दिक्कत आई थिंक, इन्होंने पता नहीं यू ऑफ टी का डिफरेंशिएशन किया कि नहीं किया, हम्म, थोड़ा देखना पड़ेगा। यू ऑफ टी का आई थिंक अगर यू ऑफ टी का करेंगे तो डेल टी आएगा, वैसे जीरो होने वाला, बट करना पड़ेगा मैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही आ जाएगा, S D square by D S square one plus S square plus nine, ठीक है। तो अब यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन करना है हमें, तो वन बाई थ्री तो बाहर ही है। सबसे पहले क्या करते हैं, टी स्क्वायर को का कर दिया मैंने टू टी, बाकी सबको ऐसे ही रखा, ठीक है, प्लस फिर किया साइन टी का, टी स्क्वायर साइन टी का कॉस थ्री टी, थ्री बाहर, U of T. U of T का भी हमें करना पड़ेगा ना, क्योंकि ये भी तो time plus T square sine three T, U of T का आ गया डेल टी। अब ये हो जीरो रहा है, डेल टी है तो यहाँ पे T is equal to zero put कर देंगे तो ये तो खत्म ही हो जाएगा, बट ये ध्यान रखना है, आगे भी एक क्वेश्चन आएगा उसमें देखेंगे। तो ये तो ये सेम चीज ही है, बस अब कंपेयर कर लो, कुछ बचा नहीं है इसमें कि वन बाई थ्री को मल्टीप्लाई कर दो तो two t divide by three sine three t, u of t को कॉमन निकाल लेंगे, t square cos three t u of t. तो देखो टू, ये खत्म, ये खत्म, ये सी आ गया। ठीक है, चेक कर लेना एक बार इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if XS is the one sided Laplace transform of x of t, then time signal corresponding to differentiation of xs is k t x t such that value of k। ये तो हमें पता है ना कि t x of t का क्या होता है, minus d x s divide by d s. ठीक है, अब इन्होंने यहाँ पॉजिटिव दिया तो मतलब माइनस यहाँ पे है, तो k की वैल्यू माइनस वन होगी। ठीक है, तो प्रॉपर्टी का क्वेश्चन है डायरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि unilateral Laplace transform of signal x of t is x of s, signal x t is e raised to power minus a t sin t by four u of t. ठीक है, सबसे पहले देखो यहाँ पे हमें पता है कि sin t है तो s square plus omega naught square और e raised to power minus a t है मतलब s प्लस ए आया होगा। देखो यहाँ पे टू एस प्लस वन है तो सबसे पहले हम s का कोएफिशिएंट वन कर लेते हैं। देखो one divide by two common निकालूंगा तो स्क्वायर भी है तो फोर आ जाएगा, फोर एस प्लस हाफ का स्क्वायर प्लस फोर है ना। अभी हमें पता है कि e raised to power a t की वजह से क्या आता है, एस प्लस ए, तो यहाँ से ए डायरेक्ट वन बाई टू आ गया है ना डायरेक्टली। अगर हमें करना भी है उल्टा, अगर मैं फोर बाहर निकाल लूँ, one by four one divide by s plus half का स्क्वायर प्लस वन है ना, तो इसका इनवर्स लैपलेस तो फिर डायरेक्ट भी आ जाएगा कि वन बाय फोर, अगर यहाँ पे हाफ ना होता एस स्क्वायर प्लस वन वो होता है साइन टी यू टी का, एस प्लस हाफ है इसका मतलब e raise to power minus half t, e raise to power minus half t. ठीक है, तो ये ए की वैल्यू हो जाएगी minus sorry plus half, minus a है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो <coughs> कॉन्वोल्यूशन क्वेश्चन है तो उसको हम ग्राफ से भी कर सकते हैं और नॉर्मल तरीके से भी करेंगे। इन्होंने बोला एक्स ऑफ टी क्या है, cos of t u of t, h of t क्या है, sine t u t. Convolution का रिजल्ट फाइंड करना है t is equal to pi by two पे। अब देखो अगर अगर आपने पहले लेक्चर्स देखे हुए हैं तो हमने क्वेश्चंस किए हैं काफी ग्राफिकल मेथड से, तो इसको हम ट्राई करते हैं ग्राफिकल मेथड से भी और लैपलेस से भी, दोनों जैसे ट्राई कर, ट्राई करेंगे। अच्छा क्या करते हैं हम जब मुझे कॉन्वोल्यूशन फाइंड करना होता है, सबसे पहले अगर किसी स्पेसिफिक पॉइंट पे फाइंड करना है वो काफी इजी हो जाता है। तो साइन एक्स टी तो ऐसे रखते हैं, कोस ऑफ टी है ना, ठीक है, ये है एक्स ऑफ टी। उसके बाद क्या बनाते हैं हम, एच ऑफ माइनस टी। अच्छा ये H of minus t, minus t sine है ना, साइन का माइनस बनाना है, मतलब ये बनेगा थोड़ा सा, हम्म, ये बनेगा साइन। ये क्या है मेरे पास, एच ऑफ माइनस टी है ना। तो जब हमें y of t pi by two पे फाइंड करना है तो मैं क्या करूँगा, इसको पाई बाय टू इस साइड शिफ्ट करते हैं, ठीक है। तो पाई बाय टू इस साइड शिफ्ट करते हैं, पाई बाय टू ये आ गया। ये क्या आ गया मेरे पास, h of, h of minus t plus pi by two है ना। तो y of pi by two क्या होता है, पाई बाय टू, देखो y ऑफ टी क्या होता है, integration of x of tau h of t minus tau d tau है ना। तो y of pi by two क्या आएगा, integration of x of tau h of pi by two minus tau d tau है ना। मतलब x ऑफ टाउ यानी हम टाउ लिख देते हैं इसको, एक ही बात है, या फिर ये, ठीक है। दोनों को क्या करो, मल्टीप्लाई करो और माइनस इनफाइनाइट से लेके इनफाइनाइट तक इंटीग्रेशन कर दो, ठीक है। तो अगर हमें पता है ये पाई बाय टू, अब अगर हमें जीरो से लेके पाई बाय टू के ही बीच में ही दोनों का मल्टीप्लिकेशन नॉन जीरो है, उसके बाहर तो यहाँ भी दोनों का मल्टीप्लिकेशन जीरो आएगा, यहाँ भी जीरो आएगा, ठीक है, ये समझ आ रही होगी। अब जीरो से लेके पाई बाय टू पे एक्स ऑफ टाउ क्या कॉस ऑफ टी के इक्वल नहीं है, similarly h of minus tau plus pi by two ये भी जीरो से लेके पाई बाय टू के बीच में कॉस ऑफ टाउ के इक्वल है, है ना, ऐसे ग्राफ बन रहा है। तो मेरा क्या आएगा, जीरो से पाई बाय टू, ये, ये भी कॉस टाउ है, ये भी कॉस टाउ है, डी टाउ है ना। तो जीरो से पाई बाय टू ये कॉस स्क्वायर टाउ, तो ये आ जाएगा one plus cos two tau divided by two d tau, और ये आ जाएगा tau by two plus sine two tau divided by four, zero से पाई बाय टू तो पाई बाय फोर आ जाएगा, sine two into pi by two sine pi वो भी जीरो आ जाएगा, साइन जीरो भी जीरो आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा पाई बाय फोर।
है ना। थोड़ा सा मतलब अगर पहली बार देख रहे हो तो मुश्किल रहेगा, बट अगर आपने ग्राफिकल मेथड के क्वेश्चंस किए हुए हैं तब आपको थोड़ा आसान लगा होगा, है ना। बट इसे सिखाने के लिए हम लैपलेस से भी ट्राई करते हैं इसको। अब देखो लैपलेस से तो पता ही है कि वाई ऑफ एस किसके इक्वल आ जाएगा, X of S cos of T का होता है S divided by S square plus one into sine का क्या होगा, one divided by S square plus one, तो एस अपॉन का स्क्वायर, है ना। तो अब देखो इसका इनवर्स कैसे बनाए, तो कुछ ना कुछ अपने को ढूंढना पड़ेगा, स्टैंडर्ड सिग्नल या फिर कुछ प्रॉपर्टी। क्या ये one by S square plus one का डिफरेंशिएशन के इक्वल नहीं है, मतलब कांस्टेंट को हटा दो अगर, वैसा से बनेगा। इट मीन्स अगर साइन ऑफ टी, हम क्या करते हैं देखो साइन ऑफ टी, ये देखो ये किसका डिफरेंशिएशन है, अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूंगा one divide by S square plus one divide by D S, तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा अगर मैं कांस्टेंट की चीजें हटा दूं, अगर ओनली एस एस को देखो, ठीक है। तो और ये किसका लैपलेस होता है, होता है साइन टी यू टी का। तो मैं वहां से हम स्टार्ट करते हैं कि sine of T U of T का क्या होता है Laplace, one divided by S square plus one, है ना। और अगर मैं टी मल्टीप्लाई करता हूं इधर किसके इक्वल आता है, minus and differentiation of one divided by S square plus one D S, है ना। ये किसके इक्वल आएगा, माइनस वन, अगर इसका डिफरेंशिएशन करूंगा इसकी पावर आएगी माइनस वन आगे, और into divided by S square plus one का स्क्वायर हो जाएगा, और two S S square plus one का डिफरेंशिएशन टू ऑफ एस, है ना। माइनस माइनस कैंसिल, और मुझे चाहिए था S upon S square plus one का होल स्क्वायर, टू मैं इधर ले आऊंगा, तो इट मीन्स जो मेरा वाई ऑफ एस है उसका मुझे इनवर्स मिल जाएगा, है ना। तो मेरा यहाँ से वाई ऑफ टी किसके इक्वल आ गया, है ना, और मुझे पता चला वाई पाई बाय टू, तो टी की वैल्यू पाई बाय टू, तो यहाँ पे pi by four, sine pi by two is one, U of pi by two is one, तो you answer किसके होगा, पाई बाय फोर के, ठीक है। तो उससे भी आ गया। तो जैसा आपको ठीक लगे वैसा कर सकते हो, वो डिपेंड करता है। कई बार ये देख के आपके दिमाग में नहीं आता कि यार इसको इनवर्स कैसे लग रहा है, क्लिक नहीं करता है, ठीक है, तब आप ये चीज कर सकते हैं। ये चीज मुश्किल लग रही है तो वो कर सकते हैं, दोनों में से एक तो करना ही पड़ेगा।
<coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider a signal x of t is equal to e raised to power minus t u t and Laplace transform pair, match list one with list two. ठीक है, तो पी में क्या है, एस मल्टीप्लाई है एक्स ऑफ एस के साथ, तो इसका मतलब डिफरेंशिएशन क्या होगा। देखो यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती करते हैं, काफी जगह क्वेश्चंस में भी गलती होती है और बच्चे भी करते हैं। तो जब इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो आंसर क्या दिया उन्होंने कि e raised to power minus t का डिफरेंशिएशन आ गया minus e raised to power t, इन्होंने कर दिया थ्री, है ना। बट दिक्कत क्या है, यू ऑफ टी का डिफरेंशिएशन करना भूल जाते हैं, और अगर आप करके देखोगे तब आंसर भी अलग अलग आएगा। अगर मैं देखूं कि एक्स ऑफ टी, अगर मैं इनके तरीके से देखें e raised to power minus t u of t, इसका लैप्लेस क्या है, हम्म, इसका लैप्लेस है one by s plus one, है ना। अगर इसका डिफरेंशिएशन इनके हिसाब से देखते हैं, ठीक है, इनके हिसाब से, तो ये बोल रहे हैं कि e raised to power minus t और t greater than equal to zero, यानी कि यू ऑफ टी साथ में मल्टीप्लाई है, इसका लैप्लेस आएगा one by s plus one और ये इक्वल है एक्स ऑफ एस के, ये दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। तो क्या ये s into x of s है? नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे गलती होती है। तो बेसिकली क्या होना चाहिए, <clears throat> जब आप डिफरेंशिएशन करोगे तो पहले आप इसका डिफरेंशिएशन करो, वो तो आ जाएगा minus e raised to power minus t u of t, है ना। यू ऑफ टी का भी तो डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, plus e raised to power minus t u of t का डेल ऑफ टी, और डेल टी का करेंगे यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब अगर मैं लैप्लेस लूं इसका तो ये आएगा minus one divided by s plus one plus one, है ना। तो आएगा minus one plus s plus one divided by s plus one, ये आएगा s upon s plus one, ये इक्वल टू है x into x of s के, ठीक है। तो ये गलत है देखा जाए तो, नहीं आना चाहिए, बट बहुत जगह आपको मिलेगा। अगर पेपर में आएगा जो ए जे वाले वो वाले पेपर होते हैं तो वहां पे लगाना ही पड़ेगा, है ना, कुछ कर तो सकते नहीं है। तो ये चीज ध्यान में रखना, आपको सही चीज भी आनी चाहिए, गलत चीज भी आनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि सामने वाला अगर मूर्ख है तो हमें उसी तरीके से बात करनी पड़ेगी उससे, तो वो चीज ध्यान रखना है। X of s divide by s, मतलब यहाँ पे इंटीग्रेशन किया होगा इन्होंने, integration x of s divide by s, तो इंटीग्रेशन वाला क्या आएगा, इंटीग्रेशन का ये आ जाएगा, वन आ जाएगा, है ना, ये है। और टू एस है मतलब, टू एस है मतलब टी बाई टू किया होगा, यहाँ पे भी टू तो टी बाई टू है ना, ये वाला टू यहाँ पे आ गया तो फोर आ गया, बस इतना हमें एग्जैक्ट मिलाने की जरूरत नहीं है। टू एस करेंगे टी बाई टू, बस इतना काफी है। E raise to power minus two S मतलब डिले किया होगा, टू आ गया, ठीक है, थ्री वन फोर टू, बस इसमें एक ही चीज सीखने वाली है, ये चीज, ये ध्यान रखना, क्योंकि फिर क्या होता है आप इसका डिफिनेशन कर लेते हो, ये नहीं करते, फिर आपका आंसर मैच नहीं करता है, बस वहां पे गलती हो जाती है, ठीक है। तो ये दस क्वेश्चन ग्यारह क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं इस वीडियो के। किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, ठीक है, गलती लगी हो उसको पॉइंट आउट कर सकते हो, और Telegram पे भी जुड़ सकते हो, ठीक है। तो प्लीज वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.